दोस्तों, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने दिवाली के मौके पर हिंदुओं को शुभकामनाएँ दी हैं और बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमलों की कड़ी निंदा की। उन्होंने मौजूदा जो बाइडेन, कमला हैरिसन प्रशासन पर भी आरोप लगाए और दोबारा अमेरिका को मजबूत बनाने का वादा भी किया है। तो चलिए बताते हैं आपको पूरी खबर। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने दिवाली के शुभ अवसर पर सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ दी हैं। उन्होंने अपने संदेश में बांग्लादेश में हिंदुओं, ईसाइयों और अल्पसंख्यकों पर हो रहे हमलों की कड़ी निंदा भी की है। ट्रंप ने कहा, मैं बर्बरतापूर्ण हिंसा की कड़ी निंदा करता हूँ, जो हिंदुओं, ईसाइयों और अन्य अल्पसंख्यकों के खिलाफ बांग्लादेश में हो रही है। साथ ही बांग्लादेश में हालात पूरी तरह से अराजकता की स्थिति में हैं। ट्रंप ने अपने बयान में दावा किया कि उनके कार्यकाल में ऐसे हालात नहीं बने होते। उन्होंने कहा, यह सब कुछ मेरे कार्यकाल में संभव नहीं होता। कमला हैरिस और जो बाइडन ने दुनिया भर के और अमेरिका के हिंदुओं को नज़रअंदाज किया है। ट्रंप ने कहा, इजराइल से लेकर यूक्रेन तक और हमारे दक्षिणी सीमा तक यह कमला और बाइडन प्रशासन की एक दुख भरी कहानी रही है, लेकिन हम अमेरिका को फिर से मजबूत बनाएँगे और ताकत के माध्यम से शांति वापस लाएँगे। इसके साथ ही ट्रंप ने अमेरिका में रह रहे अमेरिकी हिंदुओं की सुरक्षा के बारे में भी बताया। डोनाल्ड ट्रंप का मानना है कि उनका प्रशासन हिंदू अमेरिकियों को कट्टरपंथी लेफ्ट के धार्मिक विरोधी एजेंडे से बचाएगा। उन्होंने कहा, हम आपकी स्वतंत्रता की लड़ाई में साथ हैं। मेरे प्रशासन के तहत हम भारत के साथ अपनी महान साझेदारी और मेरे अच्छे मित्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ संबंधों को भी मजबूत करेंगे। ट्रंप द्वारा हिंदुओं के लिए दिवाली पर जारी किया गया यह बयान काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि मौजूदा अमेरिकी प्रशासन हमेशा ही हिंदुओं की सुरक्षा को नज़रअंदाज किया है। साथ ही हाल ही में कनाडा के साथ बने हुए मतभेदों में भी अमेरिका ने भारत का साथ नहीं दिया है। ट्रंप के इस ऐलान से अमेरिका में रह रहे हिंदू वोटर्स पर ट्रंप के पक्ष में सकारात्मक असर पड़ सकता है। ट्रंप के भारत और प्रधानमंत्री मोदी से पार्टनरशिप मजबूत करने की बात से बड़ी संख्या में हिंदू वोटर्स उनके पक्ष में जा सकते हैं।